चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी Tech News. और मुझे पता है जो रेगुलर यूजर्स हैं वो कहते होंगे कि भाई आप आज घर से Tech News करने वाले थे, क्या हो गया? आज लास्ट दिन है, कल से लॉकडाउन चालू हो रहा है, इसलिए कल से जो Tech News आने वाले हैं वो घर से आएंगे, साथ में ड्यूक वगैरह भी होने वाला है। लेकिन आज दोस्तों बहुत ही फास्ट Tech News वाला दिन है। मैं फास्ट क्यों कह रहा हूं ये आपको पता चल जाएगा पूरी Tech News देखने के बाद। लेकिन दोस्तों Tech News चालू करने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। Tech News चालू करने से पहले let's talk about the poll. जी हां, हमने पूछा था कौन से डिवाइसेस पे आप आपके गेमिंग करते हो। मुझे लगा था कि बहुत सारे लोग होंगे, एटलीस्ट 5-10% जो कंसोल पे करते होंगे। नहीं दोस्तों, ओनली 1% टैबलेट और कंसोल, इसके लिए सिर्फ 1% मिला। एंड मोबाइल पे 83% लोगों ने कहा। वैसे टेन, 10% लोग बिल्कुल भी किसी भी चीज़ के ऊपर नहीं खेलते, वो अच्छी बात है दोस्तों। I am one of them. कभी कभार खेल लेता हूं वैसे मैं, बट ज़्यादा गेमिंग नहीं करता हूं। चलिए बात करते हैं इन न्यूज़ की, नहीं पहले इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं दोस्तों। जियो को और इन्वेस्टमेंट मिल गया है, और इन्वेस्टमेंट मिल गया है। I think this is the thirteenth one. लेकिन ये जो है ये स्ट्रैटेजिक इन्वेस्टमेंट है दोस्तों। क्वालकॉम ने 730 या 750 करोड़ रुपए डाले हुए हैं जियो के अंदर। और ये स्ट्रैटेजिक क्यों? क्योंकि क्वालकॉम आपको पता है कि 5G का जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो देते हैं, तो there is definitely going to be partnership. इसका मतलब जियो किसी भी चाइनीज कंपनी के पास नहीं जा रहा है, it is only, जी हाँ, मिडिल ईस्ट, यूएस वगैरह। And that's a good thing, that's a very good thing. वैसे दोस्तों इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो बहुत सारा इन्वेस्टमेंट इंडिया में आ रहा है। इनफैक्ट गूगल ने कहा हुआ है, गूगल फॉर इंडिया जो हर साल होता है उ-, उ-, उसके अंदर सुंदर पिचाई जो सीईओ है गूगल के, उन्होंने कहा है कि we are going to put 75,000 crore rupees in next 5 to 7 years. क्यों? डिजिटल इंडिया जो है या फिर डिजिटल इकोनॉमी इंडिया में बढ़ाने के लिए। So it is going to be a good thing. बहुत सारा इन्वेस्टमेंट जो उनका जाएगा वो लोकल लैंग्वेजेस के लिए एप्लीकेशंस एंड सर्विसेज लाने के लिए होगा। वैसे चार पांच ची-, चीजें करने वाले हैं, but it's a good thing. Google is very serious about India और वो हमारे लिए बहुत अच्छा है। और एक चीज दोस्तों आपके लिए और मेरे लिए बहुत ज्यादा अच्छी है और वो है <laughs> लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों अगर Tech News अच्छी लगती है तो। नहीं अच्छी लगती है कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरी Tech News देखिए, लेकिन कमेंट्स जरूर कीजिएगा। एक घंटे के अंदर अगर आप कमेंट करोगे मेरी तरफ से हार्ट्स एंड लाइक्स आपको जरूर मिलेंगे कुछ लोगों को। और दोस्तों आज TRAI, telecom regulatory authority of India, इन्होंने कान खींचे हैं वोडाफोन आइडिया और एयरटेल के। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा है कि आप रिच और पुअर में भेदभाव करते हो। यस, एयरटेल ने उनका प्लैटिनम प्लान लॉन्च किया है, वोडाफोन आइडिया ने रेड एक्स ये प्लान लॉन्च किया है। अब इसमें क्या होता है कि अगर आप थोड़े पैसे ज्यादा दोगे तो आपको 50% ज्यादा, अ, स्पीड मिलेगा, प्रिफर्ड सर्विस वगैरह मिलेगी। इसका मतलब जो ज्यादा पैसे देंगे उनको अच्छी सर्विस, जो कम पैसे देंगे उनको, जी हाँ, इसीलिए जो कान खींचे हैं टीआरएआई ने उसकी वजह से, और ये जो प्लान्स हैं बंद कर दिए।
दोस्तों अब आपको समझ में आ जाएगा मैंने फास्ट न्यूज क्यों कही। आज का दिन जो है दोस्तों that is all about fast charging. तीन तीन कंपनीज ने अनाउंसमेंट किए हैं और ऐसे लगता है कि 2020 is going to be year of fast chargers या फिर इंक्रीज इन फास्ट चार्जिंग। क्यों? सबसे पहले बता दूं, आईकू ने आज अनाउंस किया 120 वॉट, 120 वॉट का फास्ट चार्जर जो बहुत ही जल्दी आ जाएगा उनके फोन्स के अंदर। एंड कहा है कि 5 मिनट के अंदर 50% बैटरी चार्ज हो जाएगी, 15 मिनट में पूरी 4000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी चार्ज हो जाएगी। ओ my God, 15 minutes 0 to 100%, 4000, क्या बात है, दैट इज क्रेजी। वैसे दोस्तों आईकू उसी की सिस्टर सिस्टर कंसर्न कंपनी है ओप्पो। जी हाँ, क्योंकि आईकू का पेरेंट कंपनी वीवो है, वीवो की पेरेंट कंपनी बीबीके है, बीबीके की जो चाइल्ड कंपनी है वो ओप्पो है, तो रिलेशन तो है। इन्होंने आज अनाउंस किया 125 वॉट का फास्ट चार्जर। जी हाँ, अब 120 वॉट का ये करता है तो 125 वॉट का क्या करेगा। वैसे बहुत ही जल्दी वो भी लॉन्च करने वाले हैं, in fact I think July fifteenth को लॉन्च करने वाले हैं 125 वॉट का चार्जर। सो ज़्यादा दूर नहीं है, कल परसों में पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है, सब डिटेल्स पता चल जाएंगे। But 120, 125 watt, oh my God. जी नहीं, ओ my God मत कीजिए, क्योंकि ऑनर ने कहा है कि बहुत ही जल्दी हम लेके आ रहे हैं 200 वॉट का charger. I mean 200 watt, what is that? मुझे तो डर लगेगा चार्जिंग करते हुए। 200 वॉट दोस्तों क्या हो गया, I mean it is dangerous seriously. लेकिन ऑनर लेके आने वाला है 200 वॉट और आपका मुझे लगता है 4000 मिली एम्पियर की बैटरी आपकी 7-8 मिनट के अंदर चार्ज हो जाएगी। <laughs> That is crazy. I mean जब मैंने ये पढ़ा दोस्तों सीरियसली I was shock. 200 watt सोच के ही शॉक बैठ जाता है। क्विकली दोस्तों आपको बता दूं कि OnePlus के जो टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स हैं उनका नाम कंफर्म हो गया है ऑफिशियली फाइनली। जी हाँ, पॉड्स, बड्स नहीं, हाँ बड्स ही है, OnePlus Buds होने वाले हैं। और ये भी कंफर्म किया है कि OnePlus Nord इस स्मार्टफोन के लॉन्च में, इसका मतलब जुलाई 21 को ही दोस्तों आपको OnePlus Buds भी मिलेंगे। और दोस्तों वीवो का X50 and X50 Pro, yes that same phone with gimbal वाला कैमरा सेटअप, ये जुलाई 16 को लॉन्च होने वाला है, वीवो ने कंफर्म कर दिया है। एंड ऑब्वियसली ज्यादा दूर नहीं है दोस्तों, हमारे चैनल पे आपको सब कुछ मिलेगा, unboxing, first impressions, camera review, everything. दोस्तों ये जो खबर है ये पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगा, सुन के बहुत अच्छा लगा। ZenFone 7, Asus का ZenFone 7 and ZenFone 7 Pro, ये दोनों ही बहुत ही जल्दी आने वाले हैं। ताइवानीज के, ताइवान के एक पब्लिकेशन ने कहा है कि ये लेके आने वाले हैं और कहा जा रहा है कि वो 865 पर ही होगा और ROG Phone 3 जो होगा उससे भी सस्ता होने वाला है और शायद ZenFone 7 Pro जो होगा वो 865 प्लस पे होगा। जी हाँ, अगर आपको पता नहीं है तो कह दूं, ZenFone 6 में वो पलटी वाला कैमरा था, आगे और पीछे same camera. I am not sure कि ZenFone 7 में सिमिलर कैमरा सेटअप आएगा या नहीं, but I am happy that this phone is coming.
और दोस्तों हम बात कर रहे हैं 120 वॉट 200 वॉट चार्जर्स की। आज आईफोन के iPhone 12 Series जो होने वाला है उसके फ़ोन का चार्जर के डिटेल्स आ गए। जी हाँ, बैटरी कैसे होने वाली है, चार्जर क्या होने वाला है। 20 वॉट का चार्जर होने वाला है iPhone 12 Series में। <laughs> जी हाँ, और जो सबसे बड़ी बैटरी होगी iPhone 12 Pro Max में वो कुछ 3667 या 3700 मिली एम्पियर आवर की होने वाली है। Yes, it is always like that. Apple अपनी खुद की दुनिया में जीता है। या it does not care about others. और दोस्तों आपको पता है कि कल Realme C11 launch होने वाला है, उसके साथ हमें और एक चीज लॉन्च होने वाली है, उसका Realme का डार्ट चार्जिंग पावर बैंक। जी हाँ, ये 30 वॉट का होगा, 30 वॉट चार्जिंग सपोर्ट करेगा एंड 10,000 मिली एम्पियर आवर इसकी कैपेसिटी होने वाली है। अब प्राइस क्या होगी ये तो कल ही पता चलेगा, लेट्स वेट. वैसे दोस्तों इंडोनेशिया, रियलमी इंडोनेशिया में एक नया फोन आ रहा है रियलमी का, जिसमें 6000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी होगी। Now that is very interesting. इसका मतलब there is a new phone that is going to come which will have 6000। अभी सिर्फ शायद सैमसंग गैलेक्सी एम सीरीज में एम थर्टी वन वगैरह जिसमें 6000 मिली एम्पियर आवर आती है, अब रियलमी भी ला रहा है 6000 मिली एम्पियर आवर। और दोस्तों वाइबो पे एक लीक आ गई है, वो कह रहे हैं कि रियलमी एक नई सीरीज लाने वाला है जो 5G के इश्यूज रिजॉल्व करेगा। अब ऑलरेडी 5G के उनके फ़ोन्स हैं, इश्यूज कौन से हैं पता नहीं है, बट ये एक रिलायबल लीक्सर है जिन्होंने कहा हुआ है कि रियलमी की नई सीरीज आ रही है। वैसे कौन सी होगी? अब ये 6000 मिली एम्पियर आवर बैटरी वाला भी स्मार्टफोन आएगा, क्या वही होने वाला है 5G 6000? I am not sure. मेरा काम है बताना, मैंने बता दिया। और हाँ दोस्तों, Redmi Note 9 ये आ रहा है जुलाई ट्वेंटी को, ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है Xiaomi ने। एंड uh, आपको पता है कि this will be the first phone on G85 processor जो इंडिया में लॉन्च होगा। वैसे इसकी प्राइस क्या होगी दोस्तों? Redmi Note 8 की प्राइस जो 10,000 पे लॉन्च हुआ था अब 12,500 हो गई है। अब Redmi Note 9 Pro की जो प्राइस है वो कुछ तेरह, साढ़े तेरह, चौदह हज़ार की है। सो ये क्या बीच में, I mean I really don't know, या फिर ऐसे हो सकता है कि Redmi Note 8 Pro जो है या फिर Redmi Note 8 है वो महंगा होगा और ये सस्ता, I don't know. आने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा, ज़्यादा दिन नहीं है, 4-5 दिनों में पता चल जाएगा। चलिए दोस्तों, Tech News होती है खत्म, इधर ही वक्त होता है। वैसे उसके पहले डिस्क्रिप्शन में जाके देखिए, there are some links which will give you some good deals, जाके जरूर देखिएगा। अब वक्त होता है Trakin Tech ट्रेजर हंट का। जी हाँ, कुछ दिखा आज की Tech News में इधर उधर आजू बाजू आगे पीछे अगर दिखा तो जाइए कमेंट सेक्शन में हैशटैग टीडीटीएच डालिए, टाइम स्टैम्प डालिए, स्पेसिफिकली हमें बताइए आपने क्या देखा, क्योंकि अगर आप सही हो आप जीत पाओगे पेटीएम का गिफ्ट वाउचर। और कल के हमारे पेटीएम गिफ्ट वाउचर के विनर हैं चंद्रमौली। कांग्रेचुलेशन चंद्रमौली जी, भेज दीजिए आपका पेटीएम का मोबाइल नंबर, हम भेज देंगे आपको आपका Paytm gift voucher. And now time for the most important segment of this tech news, आपका नाम लेने का, हमारे सुपरस्टार्स का नाम लेने का। कल के हमारे तीन सुपरस्टार फीचर कमेंटर्स हैं संकेत क्षेत्री, सचिन सिंह बंकावत, Pratham Agarwal. Congratulations, lovely comments, lovely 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 comments. दोस्तों ऐसे ही रोज कमेंट्स करते रहिए, ऐसे ही मैं रोज आपके कमेंट्स पढ़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा, ऐसे ही आपको मेरा दिल लाइक्स रिप्लाईज देता रहूँगा। चलिए दोस्तों, आज की हमारी Trakin Tech news episode number 776 खत्म होती है इधर ही। अच्छी लगी? यस सब्सक्राइब नहीं है वो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में है, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.